अगर मान लीजिए कि वहाँ पे जाते हैं और आप विजिट कर रहे हैं और डील आपका फाइनल नहीं होगा तो भी क्या फ्री ऑफ कॉस्ट आ जाएगा क्या?
हाँ हाँ फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा आपको।
तो गाइस ये देखिए आपके लिए प्लस पॉइंट है कि अगर आपको लगता है कि इनसे काम कराना चाहिए, फ़ोन पे आपकी सारी डीलिंग होती है, वहाँ पे जाने के बाद विजिट करने के बाद अगर आपको नहीं पसंद आता है, उनका रेट ज़्यादा लगता है या जो भी आपका टर्म्स एंड कंडीशन नहीं बनता है एक दूसरे के साथ, तो फ्री ऑफ कॉस्ट आप उनको बुला के देख सकते हैं और वो बिल्कुल आपको कोई एक पैसा चार्ज नहीं करेंगे। क्या मैं सही कह रहा हूँ?
हाँ एक पैसा भी चार्ज नहीं लगेगा।
तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट है गाइस। इनसे अगर इस तरीके से अगर डीलिंग करना है, आपको लगता है कि इनको बुला के और आपका रेट नहीं लगता है, कोई चीज़ नहीं लगता है, तो भी आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ये काम होने वाला है। अगर बिजनेस करने का बना लिया है मन तो बिना फर्नीचर और फिक्सचर के कोई काम नहीं होता संपन्न। जय हिंद, वंदे मातरम। मैं बीके सिंह स्वागत करता हूं आपके अपने और यूट्यूब चैनल पे। और दोस्तों आज हम रोजगार की बात नहीं करेंगे, आज हम बात करेंगे अगर आपने रोजगार करने का मन बना लिया है तो किस तरीके से आप अपना फर्नीचर और फिक्सचर लगवाएंगे। और इसी की तलाश में हम पहुंच गए हैं Amaze craft creation private limited, और ये एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है। इस कंपनी में दो डायरेक्टर हैं, उन दोनों डायरेक्टर से मिलाएंगे, उनका पूरा अनुभव जानेंगे और आपको इनसे जुड़ के आपको इनसे क्या फायदा मिलने वाला है पूरी जानकारी के लिए चलते हैं अंदर और मिलवाते हैं इनके दोनों डायरेक्टर से। तो चलिए गाइस चलते हैं अंदर। इसमें से एक डायरेक्टर से आपकी मुलाकात कराते हैं और दूसरे डायरेक्टर से भी मुलाकात कराएंगे, पूरा डिटेल में उनसे जानकारी लेंगे कि आपको इनके साथ जुड़ के क्या बेनिफिट मिलने वाला है। और आप जब अपना बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो उस बिजनेस के अंदर जब आपको फर्नीचर की, फिक्सचर की या किसी तरीके की कोई भी काम की जरूरत होगी तो वो कैसे काम करेंगे, कहाँ कहाँ इन्होंने काम किया, कितना इनका एक्सपीरियंस है। तो गाइस मिलवाते हैं हम आपको रामजी शर्मा जी से और मिलवाने के बाद पूरा डिटेल लेते हैं। रामजी शर्मा जी नमस्कार।
नमस्कार नमस्कार।
मैं ये पूछना चाहूँगा कि आपका अनुभव कितना है, जो बिहार और झारखंड के लोग हैं उनको आपसे जुड़ के क्या बेनिफिट मिलने वाला है, आप सबसे अलग कैसे हैं, थोड़ा सा प्लीज डिटेल में बताइए।
हमने 24 से 25 साल बॉम्बे में काम किया, महाराष्ट्र में, और नागपुर, बेंगलोर, ये सब में हमारा अच्छा खासा काम चला।
ठीक है, ठीक है।
जैसे ताज होटल बॉम्बे और ओबराय होटल बॉम्बे, रोडास होटल बॉम्बे, ये सब में मैं ठेकेदारी कर चुका हूँ पहले।
हम्म। अच्छा, मतलब उनमें आपने काम किया हुआ है।
मॉडलर किचन का काम दो तीन आर्किटेक्ट थे मेरे, जैसे मैं मुलुंड में मतलब होम इंटीरियर वाले हैं या फिर सुविधा किचन वाले हैं, इन सब मेरा इंजीनियर थे वहाँ पे, उनका मैं काम करता था।
अच्छा।
छः साल तकरीबन हो गया हम पटना में शिफ्ट हो गए हैं।
अच्छा।
और शिफ्ट होने का कारण ये था कि काफ़ी टाइम रुक चुका, आज न कल तो हमें आना ही था बिहार में।
हम्म। हाँ।
मैंने पूरा यहीं पे बिजनेस करते हैं।
अच्छा।
जो भी यहाँ पे हम बनाए हैं ये सब मेरा खुद का इंटीरियर किया हुआ है और यहाँ भी इंटीरियर का हम काम कर रहे हैं।
हाँ।
दो चार साइट चल रही है प्राइवेट में, जिनका भी हो, मतलब पटना के अंदर कंटिन्यू एक दो साइट चलता है मेरा।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
उसके अलावा मेरा जितना है वार्डरोब बना के रखा हूँ और सैंपल दिखाने के लिए किचन का दो दो सेटअप बना के रखा हूँ।
अच्छा। हाँ, हाँ।
एक मेरे पीछे है, एक यहाँ पे बना है, आप देख सकते हैं।
जी।
अच्छा, ये ये जो जितना इसमें आपने काम किया इंटीरियर का, ये सारा काम आपका है क्या?
सारा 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 मेरा ही डिजाइन।
अच्छा, दूसरा आप बोल रहे थे कि आपने ताज में, ओबरॉय में काम किया है, तो उस तरीके का बड़े लेवल का अगर टास्क आएगा तो क्या उसको भी पूरा कर सकते हैं क्या?
हाँ हाँ हाँ, वो तो कोई भी होटल का काम कर सकते हैं। जैसे हमने ताज में काम किया, ओबराय में काम किया, ली मेरिडियन में काम किया, फिर गोवा बागमालो बीच रिसोर्ट का पूरा काम किया है, और समझ नागपुर बेंगलोर का काम किया है।
अच्छा। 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 अच्छा।
उस नागपुर का बहुत बड़ा सेठिया था सुंदर जी बिस्किट, उनका घर का पूरा इंटीरियर किया हूँ मैं।
अच्छा। अच्छा अच्छा। तो गाइस आपको बता दूं, इनके अनुभव से आप समझ गए होंगे कि इनको कम से कम 25 से 27 साल का एक्सपीरियंस है अपने काम का। ताज और ओबराय जैसे होटल्स में इन्होंने काम किया हुआ है। तो अगर आप फर्नीचर फिक्सचर का काम इनसे कराएंगे तो उम्मीद करता हूं कि बाकियों की अपेक्षा आपको वहां पे चीज़ अच्छा मिलेगा, फिनिशिंग भी अच्छा मिलेगा और आपको जो मतलब चीज़ मिलेगा सबसे बेहतर मिलेगा। अब मिलवा चुका हूँ एक डायरेक्टर से, इनसे मिलवाने के बाद और इनसे मिलवाने के बीच में जो समय होगा उसमें मैं चाहता हूं कि आपको मैं पूरा इस इनके इस शोरूम को दिखा दूं किस तरह से इन्होंने इसको डेकोरेट किया है। ये सारा इनका खुद का सिस्टम से बनाया हुआ है और देख लीजिए इस पूरे सिस्टम को। और इसके बाद हम मिलाएंगे इनके दूसरे डायरेक्टर से, और दूसरे डायरेक्टर हैं स्वप्निल जी, तो उनसे मिलवाने के लिए चलते हैं। वो दूसरे ऑफिस में बैठते हैं वहाँ पे और उनसे भी कुछ जानकारियाँ इसके बारे में लेते हैं। तो चलिए गाइस चलते हैं आगे। तो गाइस हमने आपको एक डायरेक्टर जो रामजी शर्मा जी हैं उनसे मिलवा चुके हैं और मिलवाने के बाद हम मिलवाएंगे स्वप्निल जी से और उनसे भी लेंगे पूरी डिटेल कि कैसे कैसे क्या होता है और आपको क्या बेनिफिट मिला है। तो स्वप्निल जी नमस्कार।
नमस्कार।
मैं ये पूछना चाहूँगा कि कुछ डिटेल हमने वहाँ से लिया, उन्होंने अपना अनुभव शेयर किया कि हमने ताज में, ओबराय में और बड़े-बड़े कई होटलों के नाम लिए जिन्होंने उन्होंने जिसमें उन्होंने काम किया हुआ है। अब आपसे मैं ये पूछना चाहूँगा कि अब बिहार और झारखंड की बात करते हैं तो हम ये चाहेंगे कि आप लोगों का अनुभव कितना रहा और लोगों को आप लोगों के साथ जुड़ के कैसे बेनिफिट मिलेगा और वो लोग के लिए कितना सस्ता पड़ेगा और कितना अच्छा होगा।
सर सबसे पहले मैं बता दूं कि Amaze craft creation private limited हमारा 2014 में आया, रजिस्टर किया।
जी। हाँ। हम्म।
ऐसे तो काम पहले से भी हो रहा था हमारा, लेकिन प्राइवेट लिमिटेड मैंने 2015 में किया।
हाँ। जी।
उसके बाद जो भी हमारा यहाँ का कस्टमर लोग को जो फ़ायदा होने वाला है, फ़ायदा ये होने वाला है कि हमारे पास जितने भी मटेरियल हैं स्टॉक में ऑलरेडी रहते हैं।
हम्म। हम्म।
अगर कोई कस्टमर हमें बोलता है कि नहीं हमें 20 दिन में बना के दे दें तो या 10 दिन में बना के दे दें, तो जिस तरह का काम होगा उसे उसके अनुसार मैं समय लेके उनका करता हूँ और स्टॉक यहीं से जाता है, विथ मटेरियल वर्क करता है हम लोग।
हम्म। जी। हम्म।
और हम आपको दिखा दें कि हमारे पास कितने स्टॉक हैं, तो आप देख सकते हैं।
हम्म। जी।
कामधेनु का भी हमारे पास है, डोर्स वगैरह हैं जो लोगों को फुली वाटर प्रूफ में आपको अवेलेबल मिलेगा।
जी। हाँ। जी।
सेंचुरी का भी हमारे पास अवेलेबल है, स्टॉक ऑलरेडी यहाँ पे रहता है।
हम्म। हाँ।
हमारा एक और भी फैक्ट्री है, गोडाउन है पीछे उदैनी मोड़ के पास, जिसके बारे में शायद से आपसे चर्चा भी किए होंगे, तो वहाँ पे भी आप देख सकते हैं।
अच्छा। जी। हम्म। जी।
तो सर ये आप हमारा स्टॉक देख सकते हैं।
जी।
हमारे पास माइका वगैरह भी का भी आ, मतलब स्टॉक रहता है आ, जो उधर उस साइड में रखा हुआ है।
हाँ। अच्छा।
हम लोग जितने भी इंटीरियर वर्क तो करते ही करते हैं, साथ में हम लोग कॉलेज का भी वर्क करते हैं।
हाँ। अच्छा, कॉलेज का भी वर्क करते हैं।
जी जी जी। हम लोग को जैसे कि लैब वगैरह हुआ, डिग्री कॉलेज इंटर हुआ, तो उस समय चैम्बर, प्रिंसिपल चैम्बर हुआ, लैंग्वेज लैब हुआ, स्मार्ट क्लासेस हुआ, तो वो सारे का इंटीरियर हम लोग करते हैं With material.
अच्छा। हाँ। हम्म। हाँ। हाँ। जी। With material.
जी जी
तो मतलब ये तो आपने बताया कि कॉलेज का भी काम करते हैं, लाइब्रेरी का भी काम करते हैं।
जी।
तो अगर मैं बात करूं कि आप यहाँ से कितने एरिया को कवर कर सकते हैं, कितना काम कर सकते हैं?
सर हमारा बिहार और झारखंड दोनों मतलब स्टेट में काम होता है, ठीक है।
जी। हाँ।
तो अगर हमारा ये बैठने का जो है पटना में ही है, और यहाँ से सपोज मान लीजिए मुजफ्फरपुर हुआ, सिवान हुआ, आपका पूर्णिया हुआ, ये सारा जितने भी अपना है बक्सर आरा जितने भी मैं कवर करता हूँ, यहाँ से लोग जाते हैं, हमारा पूरा टीम जाता है, वहाँ जाके साइट पे ही विजिट करके वहाँ पे ही काम होता है, साइट पे ही मटेरियल गिरता है सारा हमारा, ठीक है।
हाँ। हम्म। जी। हम्म। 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 अच्छा।
तो यहाँ से पहले तो वर्क ऑर्डर के लिए यहाँ से टीम जाती है, साइज लेके आती है, वहाँ से लेके आने के बाद यहाँ से फिर अपना मटेरियल के साथ वो लोग यहाँ से टीम जाते हैं, वहीं रहकर सारा काम होता है।
हम्म। हम्म। अच्छा, दूसरा एक मेरा ये प्रश्न था कि अगर मान लीजिए कि इस वीडियो के बाद लोग लोग आपको कॉल करेंगे, तो जो लोग कॉल करेंगे, अब आपका रेट क्या होगा, कैसे होगा, वो कैसे डिसाइड होगा?
जी। सर क्या होता है कि हमारे पास एक्सपर्ट भी हैं, कुछ इंजीनियर हैं जो इंटीरियर का अपना डिजाइन करते हैं।
हाँ।
तो यहाँ से लड़का साइड पे जाएंगे, सपोज आप कांटेक्ट किए हमें, यहाँ से हमारा आपने बताया कि मेरे पास ये वर्क है, ये करना है, मुझे करवाना है, तो यहाँ से लड़का हमारा जाएगा, आपके साइट को विजिट करेगा, वहाँ से साइज़ लेगा।
जी। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
साइज़ लेने के बाद क्या होता है ना कि वहाँ थ्री डी और टू डी का भी यहाँ है, अगर आप थ्री डी बनवाएंगे तो उसका कॉस्ट लगेगा, और सिर्फ एस्टिमेट लेना है आपको तो वो नाप को वहीं पे एस्टिमेट आपको दे देंगे, वो विदाउट कॉस्ट होगा।
अच्छा। हम्म। हम्म।
जो ये फ़ायदा है अभी आप किसी इंटीरियर के पास जाएंगे तो विजिट चार्ज पाँच हज़ार रुपये ले लेगा, जो ये फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ आपको अवेलेबल है।
हम्म। हाँ। अगर मान लीजिए कि वहाँ पे जाते हैं और आप विजिट कर रहे हैं और डील आपका फाइनल नहीं होगा तो भी क्या फ्री ऑफ कॉस्ट आ जाएगा क्या?
हाँ हाँ फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा आपको।
तो गाइस ये देखिए आपके लिए प्लस पॉइंट है कि अगर आपको लगता है कि इनसे काम कराना चाहिए, फ़ोन पे आपकी सारी डीलिंग होती है, वहाँ पे जाने के बाद विजिट करने के बाद अगर आपको नहीं पसंद आता है, उनका रेट ज़्यादा लगता है या जो भी आपका टर्म्स एंड कंडीशन नहीं बनता है एक दूसरे के साथ, तो फ्री ऑफ कॉस्ट आप उनको बुला के देख सकते हैं और वो बिल्कुल आपको कोई एक पैसा चार्ज नहीं करेंगे। क्या मैं सही कह रहा हूँ?
हाँ, एक पैसा भी चार्ज नहीं लगेगा।
तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट है गाइस। इनसे अगर इस तरीके से अगर डीलिंग करना है, आपको लगता है कि इनको बुला के और आपका रेट नहीं लगता है, कोई चीज़ नहीं लगता है, तो भी आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ये काम होने वाला है। अब दूसरा ये चीज़ था कि कितना एरिया कवर करेंगे। ये एरिया कहने का मतलब आप पटना डिस्ट्रिक्ट कवर करेंगे, पूरा बिहार कवर करेंगे या बिहार झारखंड कवर करेंगे या कितना?
पूरे बिहार और झारखंड।
पूरा बिहार और झारखंड को आप कवर करेंगे। दूसरा चीज़ आप बोल रहे हैं कि यहाँ से मटेरियल लेके जाएंगे, तो अगर मैं बात करूँ यहाँ से मुजफ्फरपुर या इसके बाद आप मैं और आगे की बात करूं तो बेगूसराय की बात करूं या मैं करूं चंपारण एरिया की, तो क्या यहाँ से मटेरियल जाएगा तो क्या कॉस्टली नहीं पड़ेगा क्या वो?
सर हमारे पास ऑलरेडी पिकअप है, पिकअप वाहन है, ड्राइवर हैं, उसका कोई चार्जेस नहीं है।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
यहाँ से मटेरियल जाएगा, उसका कोई चार्जेस नहीं लगेगा।
हम्म। अच्छा।
जी, वो इंक्लूड जो भी होगा आपका उसी में होगा, वर्क में ही।
अच्छा अच्छा।
हाँ, उसका कोई चार्जेस नहीं लगेगा।
उसका कोई चार्जेस नहीं लगेगा।
हाँ जी।
तो गाइस यहाँ से देखिए मैंने आपको जो बताया है कि फर्नीचर फिक्सचर का काम अगर कराना है, इनसे जुड़ के, इनसे ज्वाइन करके, इनका वेबसाइट भी है, वहाँ से आप लेके इनके कॉन्टैक्ट डिटेल पे जो नंबर दिया हुआ है आपकी स्क्रीन पे शो कर रहा है, उसमें आप बात करके भी अपना सारा जानकारी ले सकते हैं। पसंद आए तो इनके जो लड़का है इनका ये पहुंचेगा आपके पास। अगर वहां पे जाने के बाद आप दोनों का रेट में अगर कोई सिस्टम नहीं समझ में आता है या कोई चीज़ ठीक नहीं लगता है तो फ्री ऑफ कॉस्ट या बिना चार्ज के लिए आपको वहाँ से वो चलाएगा। तो इस तरह से आपको यहाँ सारी सुविधाएं मिलेगी, आसानी से आप अपना काम करा सकते हैं। और अगर आपने बना लिया है मन तो बिल्कुल सही जगह पे है, सही वीडियो में है और आप अपना काम आसानी से करवा सकते हैं। और उम्मीद करता हूँ कि गाइस वीडियो आपको पसंद आया होगा। आपको सारा अनुभव बताया, जो पहले डायरेक्टर थे उन्होंने बताया 25-27 साल का एक्सपीरियंस है। ताज ओबेरॉय जैसे बड़े-बड़े होटलों में भी उन्होंने काम किया है। इसके अलावा और भी बहुत से होटलों का नाम लिया। जो दूसरे डायरेक्टर हैं ये इधर का पोर्शन देखते हैं कि कैसे डीलिंग करना है। तो दोनों चीज़ मैंने आपको डिटेल में बताया है। वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है और देख रहे हैं इसको फेसबुक पे तो करिएगा फॉलो, और देख रहे हैं अगर यूट्यूब पे तो कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।